Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कल यानी 7 october 2021 से नवरात्रि शुरू होने जा रहे हैं और कल के दिन कलश स्थापना होगी। कल कलश स्थापना का क्या शुभ मुहूर्त रहेगा और किस प्रकार आप लोग कलश स्थापना करें या फिर घट स्थापना भी हम उसको कहते हैं, तो उसके बारे में हम आपको बताएंगे। नवरात्रि में माँ दुर्गा के अलग-अलग स्वरूपों की पूजा करी जाती है। मान्यता है कि ऐसा करने से भक्तों को विशेष फल की प्राप्ति होती है। इस साल शारदीय नवरात्रि 8 दिन के ही पड़ेंगे। तृतीय और चतुर्थी तिथि एक साथ पड़ने के कारण 7 अक्टूबर से शुरू हो रहे नवरात्रि 14 अक्टूबर को समाप्त होंगे। 15 october 2021 को विजयदशमी, जिसे हम दशहरा भी बोलते हैं, वह त्यौहार मनाया जाएगा। अगर हम बात करें इस साल नवरात्रि गुरुवार से प्रारंभ हो रही हैं, ऐसे में माँ दुर्गा की सवारी पालकी में होगी। माँ दुर्गा पालकी या डोली से आएंगी और हाथी पर सवार होकर प्रस्थान करेंगी। 6 अक्टूबर को सर्वपितृ अमावस्या, जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज समाप्त हो चुकी है, जिसके अगले दिन यानी कल 7 अक्टूबर को नवरात्रि होगी। तो अगर हम बात करें घट स्थापना के शुभ मुहूर्त की, तो शारदीय नवरात्रि में घट स्थापना का शुभ मुहूर्त जो है वह सुबह छः बज के सत्रह मिनट से लेके सात बज के सात मिनट तक का ही है। इसी समय काल में आप लोग कलश स्थापना करें और इससे पहले यानी कि आज के दिन आप लोग अपनी सारी तैयारी पूरी करके रखें और कल सुबह आप लोग उठ के स्नान आदि से निवृत्त होके, जैसा कि हमने आपको बताया, उसी समय काल में घट स्थापना या कलश स्थापना करें। कलश स्थापना किस प्रकार करें उसके बारे में हम एक अलग वीडियो के द्वारा आपको बताएंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।